Shree Shivay नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। पशुपति व्रत पूजा में जो सामग्री प्रयुक्त होगी आज वही दोनों समय की आप सभी को मैं दिखाने जा रही हूँ। यह व्रत अपने आप में चमत्कारी है। सबसे पहले सुबह जब आप पूजन करने जाएंगे तो यह सामग्री सबसे पहले प्रयुक्त होगी। दूध, दही, घी, शक्कर इसमें प्रयुक्त हुआ है और यह पंचामृत का मैंने इस तरह से निर्माण कर लिया है। आप भी जब पशुपति व्रत करेंगे सुबह भगवान शिव का पंचामृत से अभिषेक कराएंगे। घर से ही बना के ले जाएं तो काफ़ी उत्तम है, अगर मंदिर घर के पास पड़ता हो। इसके बाद जो है गुरुदेव कई बार कथा में हम सभी को बताते हैं, जल जो है हम सभी को घर से ही लेकर जाना है। यह कई तरह के रोग और शोकों का नाश करता है, आप सभी ने सुना ही होगा। इसके बाद जो मैं वीडियो आप सभी को दूंगी वह होगी पशुपति व्रत जो मंदिर में पूजा कैसे करें। इसके बाद जो है पीले रंग का चंदन यह, और इसके बाद जो है रक्त चंदन या केसरी चंदन जिसे कहा जाता है, कई बार जो है यह कई तरह के उपायों में काम आता है। इस तरह से इसका रंग होता है। थाली का विशेष रूप से ध्यान रखना होता है, जैसे गुरुदेव बताते हैं थाली जो है उसका चुनाव कर लीजिए। आपके पास जैसी भी थाली हो उत्तम है, उसमें सारी सामग्री रख लीजिए। शाम को भी यही थाली आप सभी को उपयोग में लेनी है। इस थाली को धोइएगा नहीं, इस बात का ध्यान रखना है। माता गौरी को सिंदूर समर्पित करेंगे, रोली अर्थात, तो भगवान शिव को यह दोनों चंदन समर्पित करेंगे। आप सभी भी संभव हो तो एक ही चंदन सही, परंतु भगवान शिव को आप समर्पित किए। भोले बाबा को सबसे प्रिय भस्म होती है, मैंने इसे कई बार प्रयोग किया है, तो फिर यह थोड़ा सा ही मात्रा बची है और रखी हुई है, उसे भी मैं जो है मंदिर में लेके जाऊंगी। इस तरह से आप सभी को भी यह भी सामग्री आराम से जो है परचून की जहाँ पर मंदिर इत्यादि की सामग्री मिलती है वहाँ पर मिल जाती है। मोली भी मैं भगवान शिव के मंदिर के लिए ले जाऊंगी। इसके साथ ही गणेश जी महाराज और भोले बाबा के लिए मैंने यज्ञोपवीत अर्थात जनेऊ और सुपारी ले ली है। चावल उन्हें समर्पित किए जाएंगे तो चावल देखिए कहीं टूटे फूटे ना हो, खंडित ना हो, अक्षत इन्हें कहा जाता है। इसके बाद आक के मैंने पुष्प लिए हैं जो कि सफ़ेद रंग के हैं। मुझे धतूरा नहीं मिल पाया, परंतु आक का पुष्प है तो यह भगवान शिव को समर्पित कर देंगे। इससे भी बाबा काफ़ी प्रसन्न होते हैं। दुर्वा मैंने ली है। आप सभी भी गणेश जी महाराज और बाबा भोले भंडारी के लिए यह वस्तु ले लीजिए। इसके साथ ही पुष्प मैंने लिए हैं, आप सभी को सफ़ेद मिल जाए तो काफ़ी उत्तम है। इस तरह से मैंने मुलायम सी जो पत्तियां हैं उन्हें भोले बाबा के लिए पशुपति व्रत में समर्पित करने के लिए ले लिया है। यह देखिएगा कहीं कटी फटी ना हो और जैसी आपको मिल जाए, मतलब कहने का अर्थ है साफ़ सुथरी सी होनी चाहिए, वह ले लीजिए। कोई भी वस्तु अगर नहीं होती उसकी क्षतिपूर्ति के लिए प्राचीन समय से ही दक्षिणा ली जाती है, वह भी मैंने ली है। इसके बाद कोई मौसमी फल हो तो वह ले लीजिए। वहाँ पर जो पंडित जी पूजन इत्यादि करते होंगे बाबा भोले भंडारी पर चरण जब समर्पित करेंगे उसके बाद वह स्वयं घर ले जाएंगे या जो है बच्चों को बांट देंगे।
इसके पश्चात जो है आप वहाँ पर मंत्रों का जाप करेंगे बाबा के लिए, या Shree Shivay नमस्तुभ्यम या कोई सा भी ओम नमः शिवाय या कोई सा भी मंत्र, तो उसके लिए आप संभव हो तो एक माला लेके जाइए घर से। इस तरह से जो है यह सामग्री होती है जो सुबह के समय प्रयुक्त होती है। इसके बाद ही आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे मैंने सुपा तांबुल के रूप में लौंग और इलायची ली है जो प्रभु को मैं समर्पित करूँगी। इस तरह से यह सुबह की सामग्री हो गई जो हम सभी को काम में आएगी। अब अंत में आरती की जाती है बाबा भोले भंडारी की, तो धूप और दीप उन्हें दिखाने के लिए मैं एक घी का दीपक ले लूँगी जो प्रभु को मैं सुबह के समय में धूप और दीप उन्हें दिखाऊंगी। इस तरह से यह सुबह की जो सामग्री है आप सभी भी नोट कर लीजिए और यह लेके जाइएगा। इन्हें जो है एक ही थाली में रखने का प्रयास करेंगे, अगर दो हो जाएंगी तो कहीं ना कहीं सुबह शाम के समय में भी यह थोड़ा सा इस तरह से मन में आएगा कि कैसे इसे करें, तो एक में ही इसे लेके जाइएगा। इस तरह से जो है बाबा की यह पशुपति व्रत की थाली जो सुबह के समय में प्रयुक्त होगी वह तैयार हो गई है। मुझे मैंने कोशिश की है। इसके साथ ही कुछ बाबा को जो वस्तुएं समर्पित की जाती हैं वह आप अपनी इच्छा अनुसार मौसम के अनुसार भी ले सकते हैं। जो आप समर्पित करें, भोले बाबा भंडारी हैं, छोटी सी पूजा से भोले बाबा काफ़ी प्रसन्न हो जाते हैं। जो आपसे संभव हो वह लेने का आप सभी प्रयास करें। अब बारी आती है शाम की थाली कैसे करें। शाम के समय में आप सभी को जैसे गुरुदेव ने बताया है सीरा बना लेना है या जो है आप चूरमा बना सकते हैं या कोई भी फल या जो मिठाई इत्यादि हो उसके तीन भाग करने होते हैं, दो मंदिर में ही रखने होते हैं, एक घर के लिए लेके आना होता है। तीन भाग में इस तरह की तीन कागज़ की बनी हुई प्लेट ले लीजिए जिनमें दो भाग वहाँ पर रख के आ जाइए और एक भाग अपने लिए घर ले आइए। और साथ ही इस तरह से छह दीपक आप सभी को लेके आने होंगे, एक उसमें से घर को लेके आना होगा। घी से इन्हें तैयार कर लीजिए। इस तरह से पशुपति व्रत की सुबह और शाम की यह पूजा सामग्री है। मुझे उम्मीद है आप सभी को पशुपति व्रत करने में इससे मदद मिलेगी। वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो हर हर महादेव लिखना ना भूले। जय माता दी, हर हर महादेव।